हेलो बच्चों, बच्चों की एक डिमांड थी कि सर जो एन आई टीज़ में टॉप ब्रांचेस हैं या फिर ट्रिपल आई टीज़ जो टॉप ब्रांचेस हैं वो किस किस परसेंटाइल पर लगभग लगभग इस साल मिल सकते हैं, इस बात का क्या आइडिया आप दे सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर मैं ये समझाने वाला हूँ कि लगभग लगभग किस परसेंटाइल पर इस साल ट्रिपल आई टीज़ और एन आई टीज़ के अंदर ऊपर की ब्रांचेस आपको मिल सकते हैं। इसके अंदर हमने क्या किया है कि जो पिछले साल का जो डेटा था उसको बेस लिया है और इस साल जो बच्चों की संख्या बढ़ी है, जो नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स बढ़े हैं, उसके कारण परसेंटाइल पर क्या प्रभाव पड़ सकता है उसको ध्यान में रखकर हमने नई परसेंटाइल बनाई है, एक्सपेक्टेड परसेंटाइल बनाई है कि इस परसेंटाइल पर आपको इस कॉलेज के अंदर ये वाली ब्रांच मिलने की संभावना है। ऑल्दो मैं सभी बच्चों को ये कहूँगा कि ऑफकोर्स बड़ा लगातार पढ़ाई करते रहें और एडवांस पर फोकस ज़्यादा रखें, बट फिर बच्चों ने कहा कि सर इस तरह का वीडियो बनाओ, तो मैंने बनाने की कोशिश की है। अगेन इस पूरे के पूरे वीडियो का जितना डेटा है वो सारे के सारे डेटा की पीडीएफ बेटा आपको अपने कंपटीशन के चैनल के थ्रू मिल जाएगी, टेलीग्राम जो चैनल है उसके थ्रू मिल जाएगी। उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहाँ से उसको ले लीजिएगा। ध्यान रखिएगा इसके अंदर हमने एग्जैक्टली वो परसेंटाइल नहीं लिए जो अगले साल थे, हमने उसको नॉर्मलाइज किया है इस साल जो बच्चों की थोड़ी बहुत जो संख्या बढ़ी है उसके हिसाब से। साथ ही साथ मैं एक चीज़ और डिस्कस करना चाह रहा था कि इस साल जेईई एडवांस्ड देने के लिए लगभग लगभग क्या परसेंटाइल रह सकती है। लास्ट ईयर की अगर बात करें तो जेईई मेन की जो कट ऑफ थी एडवांस देने के लिए वो 90.77 थी। इस बार मेरी एक्सपेक्टेशन ऐसी है कि परसेंटाइल 92.19 के आसपास तक जा सकती है, इससे आगे नहीं जाएगी, इससे कम ही होगी, ठीक है। इसी तरह से जनरल ई डब्ल्यू एस वाले बच्चे हैं उनकी लास्ट ईयर बड़ा 75.62 के आसपास थी और इस साल वो बड़ा 79.37 से कम ही रहने की संभावना है। थोड़ी बड़ा बढ़ाई मैंने किस लिए, क्योंकि बच्चों की संख्या थोड़ी सी ऑफकोर्स बढ़ गई, तो सेम रैंक लाने के लिए बड़ा ऑफकोर्स परसेंटाइल थोड़ी सी ज़्यादा चाहिए, तो मैंने इस बात को भी इंश्योर किया है। इसी तरह से ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के अंदर लास्ट ईयर 73.6 था, इस बार 77.67 के अंदर अंदर आपके अगर परसेंटाइल है तो आप जेईई एडवांस देने के लिए एलिजिबल होंगे। एससी में लास्ट ईयर 51.9 था, इस साल बड़ा लगभग लगभग 59.3 के अंदर अंदर ही रहने की संभावना है। एसटी में लास्ट ईयर 37 था और इस साल बड़ा 46 के अंदर अंदर रहने की संभावना है। जेईई एडवांस देने के लिए जो कट ऑफ है उसकी एक्सपेक्टेशन आप ऐसे मान सकते हो। जो टॉप एनआईटीज हैं बेटा उनमें मैं पहले होम स्टेट ले रहा हूँ। जो एनआईटीज हैं उनमें होम स्टेट और अदर स्टेट का कोटा होता है। आप जिस स्टेट के हैं उस स्टेट की जो एनआईटी होगी वो आपकी होम स्टेट है, बाकी सारे जो एनआईटीज वो आपके लिए वो अदर स्टेट है। होम स्टेट का मतलब क्या है कि जिस स्टेट से आपने क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है वो स्टेट आपका होम स्टेट है, ठीक है। पहला डेटा मैंने एक बार होम स्टेट का लिया है, एनआईटी वारंगल सीएस का होम स्टेट के अंदर बेटा जो इस साल जो परसेंटाइल रहने की जो संभावना है वो लगभग लगभग 99.76 के आसपास है। ये लास्ट ईयर की जो क्लोजिंग रैंक थी वो 3115 थी, ये जेंडर न्यूट्रल है।
मतलब सब बॉयज़ गर्ल्स सभी के लिए। गर्ल्स के लिए ऑफकोर्स बेटा जो कट ऑफ आएगी वो थोड़ी सी कम आएगी, जैसा आप देख सकते हो गर्ल्स के लिए इस साल जो कट ऑफ रहने की संभावना है वो 99.65 के आसपास है। रैंक लास्ट ईयर 4530 थी और इस साल जो परसेंटाइल है वो लगभग लगभग 99.65 वारंगल की आप मान सकते हो। सूरतकल में बेटा होम स्टेट का कट ऑफ इस साल 99.738 के आसपास रहने की संभावना है। इसी तरह से बेटा सूरत के अंदर गर्ल्स का कट ऑफ लगभग लगभग 99.67 परसेंटाइल के आसपास रहने की संभावना है कंप्यूटर साइंस के लिए। इसी तरह से बेटा एनआईटी त्रिची के अंदर बॉयज़ के लिए अगर मतलब ओपन कैटेगरी कर देखें तो 99.60 के आसपास परसेंटाइल रहने की संभावना है। एनआईटी जयपुर के अंदर अगर हम जेंडर न्यूट्रल अगर देखें तो कट ऑफ लगभग लगभग 99.558 रहने की संभावना है। एनआईटी इलाहाबाद में कंप्यूटर साइंस की परसेंटाइल अगेन 99.548 के आसपास रहने की पॉसिबिलिटी है। I hope you can read all these. NIT Trichy में गर्ल्स का जो कंप्यूटर साइंस का जो कट ऑफ है वो लगभग लगभग 99.4856 परसेंटाइल के आसपास रहने की संभावना है। आगे वाले भी आप रीड कर ही लेना, मैंने आपको ना कैसे रीड करना है समझाई दिया। जैसे एनआईटी जयपुर के अंदर फीमेल्स का 99.44 कंप्यूटर साइंस के लिए रहने की संभावना है, प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। अगेन ये आगे वाले जो एनआईटीज हैं उनकी है। अगेन बेटा ये होम स्टेट वाले हैं, ठीक है, जो जिस स्टेट का है उसी स्टेट की एनआईटी में अगर जाना है तो इतने परसेंटाइल उसको रफली चाहिए होंगे। अच्छा, जिस मैंने, मैंने कोशिश की है कि सारे सारे डिसेंडिंग ऑर्डर में हो, मोस्ट प्रेफर्ड सबसे ऊपर, लीस्ट प्रेफर्ड सबसे नीचे। तो बाद में जब आप काउंसलिंग के टाइम जब चॉइसेस अगर फिल कर रहा हूँ तभी बेटा आपके ये वाले पीडीएफ काम आ सकते हैं, ठीक है। ये बड़ा होम स्टेट, अगला भी होम स्टेट, इसमें अगेन नागपुर हो गया, शिवपुर हो गया, कुरुक्षेत्र हो गया, कैलिकट हो गया, जमशेदपुर हो गया, रुड़केला हो गया, भोपाल हो गया, सूरत हो गया और डूंगरपुर हो गया। ये सारे के सारे, ये सारे के सारे भी आपके होम स्टेट हैं। अब अदर स्टेट की बात करते हैं। अदर स्टेट के अंदर रैंकिंग लगभग लगभग बड़ा वही है, बस सिर्फ इतना सा फर्क पड़ गया कि अब जो टॉप पे वारंगल था वो टॉप पे त्रिची आ गया, ठीक है। आ, सबसे सॉर्ट आफ्टर अदर स्टेट वाले बच्चों के लिए त्रिची बेटा नंबर वन पे है और त्रिची की जो कट ऑफ गई थी कंप्यूटर साइंस की अदर स्टेट वाले बच्चों के लिए वो 99.88 के आसपास गई थी, जेंडर न्यूट्रल ऑफ कोर्स। सूरत के लिए 99.847 कंप्यूटर साइंस के लिए। त्रिची में गर्ल्स के लिए जो कट ऑफ गई थी वो 99.89 सॉरी 839 के आसपास परसेंटाइल रहने की संभावना है, ठीक है। अगेन ये लास्ट ईयर वाला जो परसेंटाइल थी मैंने उससे थोड़ी सी ज़्यादा की है, ठीक है, फॉर्मूला लगा के सिर्फ और सिर्फ किस बात को नॉर्मलाइज करने के लिए कि इस साल जो बच्चों की संख्या बढ़ी है उसको ऑफ कोर्स बड़ा इनकॉर्पोरेट करते हुए। एनआईटी बेटा वारंगल के अंदर अगेन बड़ा जेंडर न्यूट्रल में 99.814 रहने की संभावना है। सूरतकल के अंदर गर्ल्स के लिए 99.7464 रहने की संभावना है। रुड़केला में जेंडर न्यूट्रल के 99.708 रहने की प्रोबेबिलिटी है। वारंगल में गर्ल्स के लिए कंप्यूटर साइंस के लिए 99.7 रहने की संभावना है।
एनआईटी इलाहाबाद में अगेन बेटा जेंडर न्यूट्रल के लिए 99.63, एनआईटी जयपुर के अंदर जेंडर न्यूट्रल 99.62, एनआईटी कैलिकट के अंदर जेंडर न्यूट्रल 99.59 और रुड़केला के अंदर गर्ल्स के लिए 99.58 और कैलिकट के अंदर बेटा गर्ल्स के लिए 99.47 रहने की प्रोबेबिलिटी है। रीड बेटा आपको करना आएगा तो ये वाला मेरे ख्याल से आप रीड कर लोगे। अगेन ये अदर स्टेट का है, कंप्यूटर साइंस का, ठीक है, वही बेटा, ठीक है, सीक्वेंस रफली बेटा वही है, ठीक है, है ना। होम स्टेट में जयपुर ऊपर आ गया, इलाहाबाद नीचे आ गया, अदर स्टेट में इलाहाबाद ऊपर आ गया, जयपुर नीचे आ गया, तो हल्का फुल्का ये तो हल्का फुल्का चलता है, ठीक है। किसी किसी स्टेट के बच्चे थोड़े से नंबर ऑफ एस्पिरेंट ज़्यादा होते हैं तो उनको फिर ना होम स्टेट में इतना फ़ायदा नहीं मिलता ना, इसलिए, ठीक। ये पूरी की पूरी तुम सीक्वेंस पढ़ लेना। और अगेन आपको आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम के चैनल के थ्रू आपको मिल जाएगा, उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। जब एक बार आपकी रैंक आ जाएगी ना, तब रैंक के हिसाब से अलग से वीडियो बना देंगे, ठीक है, और किस सीक्वेंस में आपको फिल करना है वो भी बता देंगे ना। मैं तो बड़ा सिर्फ उसे मैंने जानबूझ के परसेंटाइल के लिए निकाला क्योंकि बहुत से बच्चों की परसेंटाइल आ तो चुकी है तो वो देखना चाह रहे थे, इसलिए। एक ट्रिपल I T का और कर दें, ट्रिपल I T के अंदर किसी प्रकार का कोई स्टेट कोटा नहीं है, ऑल इंडिया कोटा ही है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन वैसे भी नहीं है। सबसे ऊपर मैंने ग्वालियर लिखा हुआ है, हालांकि सबसे ऊपर बेटा ऑफ कोर्स है ना, ऑब्वियस बात है कि ट्रिपल I T Allahabad रहेगा, लेकिन वो मैंने किसी और पेज पे लिख रखा है, वो इसलिए कि उसमें बेटा एग्जैक्टली सी एस ब्रांच ना होकर I T branch है। तो जो अपना N I T triple I T Gwalior है उसकी cut off ninety nine point four zero gender neutral के लिए है, और जो अपनी ट्रिपल I T Allahabad है उसमें I T branch के लिए लगभग 99.5 के आसपास है, शायद किसी अगले पेज पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये मत सोचना कि सर ने मिस किया है, सर ने आगे लिख रखा उसका। फिर बेटा triple I T Lucknow of course बड़ा बहुत ही अच्छा कॉलेज, 99.265 के आसपास इसकी परसेंटाइल रहने की प्रोबेबिलिटी है। गर्ल्स के लिए बड़ा ट्रिपल I T Gwalior जो है उसकी 99.09 रहने की संभावना है। uh, फिर बड़ा उसका triple I T Jabalpur gender neutral के 98.87, फिर बड़ा ट्रिपल I T Lucknow में गर्ल्स के लिए 98.74, ट्रिपल I T Pune बेटा जी जेंडर न्यूट्रल के लिए 98.696। अगेन तुम सारा सारा बड़ा पढ़ लेना, रफली बड़ा सीक्वेंस ही रहेगी। ट्रिपल I T की बहुत बार बच्चे पूछते रहते हैं कि सर किस रैंकिंग के अंदर फिल करना चाहिए, तो ये मान के चलो कि ये रफली बेटा आपकी रैंकिंग ही है। ग्वालियर, इलाहाबाद, फिर ग्वालियर, फिर लखनऊ, फिर बड़ा जबलपुर, फिर पुणे, फिर कांचीपुरम, है ना, ये रफली बड़ा ऐसे मान के चल सकते हो कि यही इसकी सीक्वेंस है। फिर बड़ा ऑफ कोर्स गुवाहाटी, फिर गुजरात, वडोदरा, फिर कोटा, ये मान के फिर जबलपुर, ये रफली बेटा सीक्वेंस आपकी यही रहेगी, ठीक। जब फिल करो तो इस बात का ध्यान रख सकते हो, तब तक बेटा इस पीडीएफ को संभाल के रखना, ठीक है। अगेन अगली वाली जो ट्रिपल I Ts है वो बेटा मैंने इसी के अंदर लगा दी है, तो सारी सारी उसी सीक्वेंस के अंदर है, आप जहाँ तक बेटा पढ़ना चाहो उसके अंदर आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो आ, समझ गए मेरे ख्याल से। मैं ऐसे रफली एक बात बता दूं कि ट्रिपल I T सूरत के अंदर फीमेल्स का जो कंप्यूटर साइंस के लिए जो कट ऑफ है वो 97.72 परसेंटाइल के आसपास है, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा, कुछ गवर्नमेंट फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स हैं बेटा, उनका भी मैं एक बार जो क्लोजिंग परसेंटाइल है वो बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे पैक चंडीगढ़ जो है, पीईसी चंडीगढ़ जो है, उसका परसेंटाइल बेटा इस साल लगभग लगभग कंप्यूटर साइंस के लिए 99.11 रहने की संभावना है। बीआईटी मैसरा जो है उसका 98.738 रहने की प्रोबेबिलिटी है कंप्यूटर साइंस का बेटा। उसी तरह से पैक के अंदर other state, sorry home state वाले, ये तो अदर स्टेट के लिए, होम स्टेट वाले जो बच्चे हैं जो पंजाब के हैं उनके लिए ऑफकोर्स कट ऑफ थोड़ा सा कम जाएगा, that is 98.56 computer science के लिए, ठीक है। इसी तरह से बेटा ट्रिपल I T नया रायपुर है ना, इसके लिए अगर देखें तो 98.47 जाने की प्रोबेबिलिटी है। इसी तरह से बेटा अगर बी I T Ranchi के अगर हम होम स्टेट की अगर बात करें तो कंप्यूटर साइंस के लिए 98.026, मतलब जो बच्चे झारखंड के हैं उनके लिए ऑफकोर्स थोड़ा थोड़ा सा कम कट ऑफ जाने की प्रोबेबिलिटी है। बाकी आगे वाले भी आप बेटा पढ़ लेना, ठीक है। आगे चलते हैं, ये कुछ और भी गवर्नमेंट फंडेड टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ हैं और ये सारे के सारे जेईई मेन के स्कोर के थ्रू एडमिशंस लेते हैं। जिसमें बेटा जैसे मैं ऊपर लिखा है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान, उसमें अगर कंप्यूटर साइंस अगर चाहिए तो 96.54 परसेंटाइल तक भी आपको मिल जाती है, ठीक है। आगे अगेन सारे बेटा पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना, सारे के सारे बिल्कुल बढ़िया से आपके लिए लिखे हुए हैं, ठीक है। वो जो जेंडर है वो भी लिखा हुआ है और जो कोटा है बेटा वो तो मोस्टली ए आई ऑल इंडिया वाला ही है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट is कुछ एक और लिख देते हैं। uh, ये बड़ा ऐसे ही ना, एक जो पुरानी वाली लिस्ट थी उसी को एक तरह से थोड़ा और बेटर तरीके से लिखा हुआ है ना। आगे चलते हैं, नेक्स्ट is ये बड़ा अगेन वही लिस्ट है, वापस इसको एक बार चेक कर लेना। हाँ हाँ, ये uh, एक बार और चेक कर लेना कि uh, जो हमारी ट्रिपल I T Allahabad जो है ना, उसकी अगर हम बात करें तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो बिजनेस इंफॉर्मेटिक्स है उसकी परसेंटाइल बड़ा लास्ट ईयर 99.55 के आसपास गई थी। मैं यही बताने की कोशिश कर रहा था, इसकी बड़ा 99.55 के आसपास गई थी। मैंने साथ में इसमें कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह के भी लिखे हुए हैं तो वो भी आप एक बार चेक करना। ये जो मैंने लास्ट में बनाया ना, ये परसेंटाइल के हिसाब से बनाया है, मतलब इसमें मैंने कंप्यूटर साइंस ब्रांच फिक्स ना करके ये फिक्स कर दिया कि ऊपर के सारे के सारे ब्रांचेज ही आपके पास आ जाएँ। तो ऑफ कोर्स है ना, ऐसे में करने में कंप्यूटर साइंस थोड़ा ऊपर आई आई, इसमें बीच में कुछ दो तीन और जो नए आए वो दिखाया था। सूरतकल के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आई है। सूरतकल की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो अदर स्टेट की कट ऑफ गई वो 99.77 के आसपास गई है। बाकी जो कंप्यूटर साइंस वाले हैं वो बेटा वही है जो आपने पहले से मैंने आपको बता रखी है। इसी तरह से बेटा एनआईटी सूरतकल के अंदर जो IT है उसका 99.738 के आसपास बेटा परसेंटाइल गई है, ठीक है। बाकी तो सारे कंप्यूटर साइंस वाले जो मैंने बताए थे, ठीक है। इसी तरह से मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग जो है एनआईटी वारंगल के अंदर वो अदर स्टेट का जनरल न्यूट्रल कट ऑफ 99.684 के आसपास जाने की संभावना है। एनआईटी सूरतकल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का गर्ल्स के लिए 99.6799 के आसपास जाने की संभावना है।
एनआईटी वारंगल में mathematics and computing general gender neutral में होम स्टेट का कट ऑफ 99.66 के आसपास जाने की बड़ा प्रोबेबिलिटी है। एनआईटी त्रिची में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, ये बड़ा पहले कवर नहीं हुआ इसलिए वापस से बोल रहा हूँ, इसका अदर स्टेट का जेंडर न्यूट्रल कट ऑफ 99.64 के आसपास रहने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। बाकी बेटा कंप्यूटर साइंस पर तो मैं डिस्कस कर लिया, ठीक है। इसी तरह से बेटा ये तो मैंने डिस्कस कर लिया। हाँ, एनआईटी सूरतकल में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का कट ऑफ फीमेल्स के लिए, होम स्टेट के जो फीमेल्स हैं उनके लिए 99.6 रहने की प्रोबेबिलिटी है। एंड हाँ, triple IT Allahabad important, triple IT Allahabad के अंदर gender neutral of course all India quota है, कोई स्टेट कोटा इसमें है नहीं, उसका 99.58 रहने की प्रोबेबिलिटी है, सिंपल IT जो है, ठीक है, उसके रहने की, ठीक है। इसी तरह से एनआईटी सूरतकल में information technology females other state के लिए 99.579 के लिए है। हाँ, एनआईटी सूरतकल में कंप्यूटेशनल एंड डेटा साइंस के लिए अगेन सॉर्ट आफ्टर ब्रांच है, अदर स्टेट में फीमेल का जो कट ऑफ है 99.579 के आसपास रहने की संभावना है। एनआईटी सूरतकल में इलेक्ट्रॉनिक्स की अदर स्टेट का जेंडर न्यूट्रल की, आ, की कट ऑफ 99.569 के आसपास रहने की प्रोबेबिलिटी है। और एनआईटी सूरतकल में IT के लिए बड़ा कट ऑफ 99.568 रहने की संभावना है होम स्टेट जेंडर न्यूट्रल के लिए। और एनआईटी सूरतकल के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही होम स्टेट वाले बच्चों को तो 99.5566 के आसपास रहने की प्रोबेबिलिटी है। इसी तरह से मैंने कंप्यूटर साइंस डिस्कस कर रखी है। हाँ, ये मैं डिस्कस कर रहा था ट्रिपल IT Allahabad में information technology business informatics four years का ही है, उसकी 99.555 रहने की प्रोबेबिलिटी है। इसी तरह से बेटा एनआईटी वारंगल में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग की cut off home other state वाले बच्चों के लिए 99.55 जेंडर न्यूट्रल की संभावना है। And again computational data science बेटा सूरतकल में होम स्टेट के जेंडर न्यूट्रल के 99.52 रहने की प्रोबेबिलिटी है। तिरुचिपल्ली में electronics and communication other state की फीमेल्स का 99.512 रहने की प्रोबेबिलिटी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एमएनआईटी की अगर बात करें तो अदर स्टेट में जेंडर न्यूट्रल में 99.50 की प्रोबेबिलिटी है। मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग वारंगल के अंदर अगर अदर स्टेट फीमेल अगर हम देखें तो 99.50 की रहने की प्रोबेबिलिटी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सूरतकल में अगर देखें तो 99.50 फीमेल्स के लिए होम स्टेट की प्रोबेबिलिटी रहती है। और एनआईटी वारंगल के अंदर electronics and communication gender neutral लगा चाहिए होम स्टेट के लिए तो कट ऑफ 99.498 के रहने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो ये जो मैं लास्ट में लिखे इसमें मैंने क्या किया कि ना ऐसा नहीं किया कि सिर्फ कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर साइंस के साथ साथ जो और सॉर्ट आफ्टर ब्रांचेस हैं उन्हीं को हमने इस तरह से सॉर्ट कर रखा था, जिस तरह से बच्चों ने लास्ट ईयर उनको प्रेफर किया है। वो परसेंटाइल मैंने लास्ट ईयर वाले नहीं लिखी है, मैंने उसको मॉडिफाई किया था कि है ना इस साल कैसे रहने की उसकी प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। एंड अगेन बेटा अगर इस पूरे के अब ठीक है बेटा मैं तो आपको समझा दिया कि इसको रीड कैसे करना है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो बेटा आप है ना ये अपनी कंपटीशन का जो टेलीग्राम चैनल है यहाँ पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। मैं ये भी कोशिश करूँगा कि जब एक बार आपकी रैंक आ जाएगी तो मैं रैंक के साथ भी समझा दूंगा और किस ऑर्डर में फिल करना है ये मैं आपको समझा दूंगा। फिर भी आपके टाइम में उस टाइम भी कोई अगर मान लो कोई शंका हो कोई बात हो तो बेटा ऑफकोर्स है ना कमेंट बॉक्स में लिख देना, तो अपन डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए बाय।